नमस्कार साथियों, मेरा नाम श्री कृष्ण हरी है, मैं बिहार से हूँ, भारत जोडो यात्रा में, मैं भी भारत यात्रियों में एक हूँ अनुभूती अनुभव कई दिशाओं में रहे हमारे और कई कहानिया कुछ इस किस्म की रही कि जिनोंने अंदर तक खिला दिया मैं आपको सुनाओंगा, मैसूर में दशेहरा की हाथियों द्वारा निकाली गई वार्षिक शोभायात्रा मैसूर की भव्य दशेहरा शोभायात्रा के बारे में तो हम सभी जानते हैं जहां हाथियों का एक दल देवी चामिंडेश्वरी की मूर्ती साड़े साथ सो किलोग्राम सोने के होदे पर अपनी पीट पर लेकर एक शोभायात्रा में मैसूर महल से निकल कर बंकी वट तक जाता है लेकिन तकरीबन 80 साल पूर्व एक विचितर घटना घटी मुख्य शाही हाथी जिसे ये जम्मेदारी निभानी होती है वो रहस्मई तरीके से बीमार पड़ गया महावतों ने वन अधिकारियों ने महल के सिवादारों ने सभी ने प्रयास किया कि हाथी जल्द से जल्द स्वस्थ हो लेकिन ऐसा हो न सका महावत अंततों गत्वा हाथी को इमाम वली शाह जी की दर्गाः पर लेकर गए और उन्होंने अपनी परिशाणी वहाँ के सूफी संतों को बताई संतों ने हाथी को दर्गाः के तालाब में नहलाया और एक ताबीज हाथी के पैरों में बांधी ताबीज ने अपनी शिफा दिखाई हाथी जो कई दिनों से बीमार था शाम होते होते स्वस्थ हो गया महावतों ने और महल के सेवादारों ने ये तै किया कि बविश्य की सभी यात्राओं से पुर्व आयुद पूजा की शाम को शाम 6-7 के बीच महावत हाथियों को दरगाह ले जाते हैं वहाँ के तालाब में हाथी स्नान करते हैं सूफी संतों को अगरबत्ती और बूंदी की भेट अरपन करते हैं सूफी संत मयूर पंक से हाथियों को आशिरवाद देते हैं और यात्रा की सफलता और हाथियों के स्वास्त के लिए दुआ करते हैं ये प्रथा निरंतर चली आ रही है और ये एक इबारत के तौर पर स्थापित है उस शोभा यात्रा की शोभा इस प्रथा के बाद और भी उज्वल हो गए ये कुछ कहानिया ऐसी है जो हमारे भारत की दंगा जमनी तहजीब का प्रमाण है जो कहीं गुम होती चली जा रहे हैं प्रयास होना चाहिए कि ये कहानिया जन मानस तक दोबारा पहुंचे भारत जोडों की यात्रा के कर्म में कहानिया तो यूं कई आई परन्तों इस कहानी ने मर्महत कर दिया वै मनस्य का जो माहौल आज देश में फैलाया जा रहा है धारमिक आधार पर भाशाई आधार पर प्रांतिय आधार पर जिस किसम से देश की लोगों को बाटा जा रहा है ये कहानिया हमारे उस विश्वास को सुद्रड करती है कि भारत अनिकताओं में एकता का देश है विविधताओं में एकता क का देश है परन्तु यदि इन कहानियों को आने वाली पीडियों को नहीं बताया गया तो क्या हमारी पीडियां इस भाव को समझ पाएंगी इस परस्पर सह भागिता के भाव को समझ पाएंगी सोचेगा सोचने की बार शुक्रियों कर दो